नमस्ते दोस्तों, आपके अपने चैनल Silaai Sakhee में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं योक पट्टी ब्लाउज की कटिंग। साइज हमारा बत्तीस इंच का है। तो चलिए समय न गंवाते हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लंबाई लेंगे। तो लंबाई हमारा साढ़े बारह इंच है, तो हम साढ़े तेरह इंच लेंगे यहाँ पे। तो साढ़े तेरह इंच पे हम निशान लगा देंगे। एक इंच हम एक्स्ट्रा ले रहे हैं, बैक साइड का हमारा है। शोल्डर हम रखेंगे पाँच इंच, तो यहाँ से पाँच इंच पे हम निशान लगा देंगे। अब यहाँ से हम लेंगे आर्मोल की लंबाई, आर्मोल की लंबाई भी पाँच इंच लेंगे हम। तो यहाँ पे पाँच इंच पे निशान लगा देंगे इस तरफ से। अभी आएगा हमारा चेस्ट, तो चेस्ट बत्तीस का है, बत्तीस का वन फोर्थ आठ इंच आएगा, तो हम आठ इंच पे निशान लगा देंगे। यहाँ पे दो इंच हम मार्जिन रखेंगे। ये लाइन को भी हम सीधा करेंगे। बैक साइड में हम डेढ़ इंच का शेप देंगे, तो यहाँ पे डेढ़ इंच पे निशान लगा देना है और इसको इस तरह से घुमा के इसमें मिला देना है। यहाँ से हम गला रखेंगे दो इंच। तो गला अपने पसंद अनुसार है, आप कितना पहनते हैं उसी हिसाब से आपको लेना है। अगर आपको नौ चाहिए तो साढ़े नौ इंच लेंगे हम, क्योंकि आधा इंच शोल्डर में जाएगा। तो हम यहाँ से साढ़े दस इंच लेंगे, दस इंच पे हमको गला चाहिए। तो आपको दो इंच यहाँ पे रखना है और यहाँ पे जो है आपको ढाई या तीन इंच बढ़ा सकते हैं, जितना आप ब्रॉड बनाना चाहेंगे उसी हिसाब से आप बनाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे ढाई इंच लिए हैं इस तरफ से। तो इस पर आप कोई भी गला बना सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर है। ये देखिए दो इंच आपका यहीं पे रहेगा, यहाँ से आपका गला फैलेगा। तो इससे क्या होता है, शोल्डर जो गिरता है वो गिरेगा नहीं, आपका परफेक्ट बैठेगा। ब्रॉड गले में आपको दो इंच ही यहाँ पे लेना है। अब देखिए यहाँ पे एक इंच हम छोड़ देंगे टक्स के लिए यहाँ पे। अब यहाँ से देखिए अट्ठाईस इंच हमारा कमर है, अट्ठाईस का वन फोर्थ हमारा सात इंच आएगा, तो हम यहाँ पे सात इंच पे निशान लगा देंगे और दो इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। ये देखिए यहाँ पे चेस्ट हमारा बत्तीस का वन फोर्थ आएगा आठ इंच, तो यहाँ पे हमारा आठ इंच पे निशान लगेगा। ये लाइन को हम सीधा करेंगे, ये हमारा फिटिंग नाप आएगा और यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा। यहाँ पे हम टक्स लगाएंगे तो हमने यहाँ से पहले से एक इंच छोड़े थे, तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच लेंगे। अगर हम यहाँ टक्स नहीं छोड़ते तो यहाँ से हम गले की तरफ से चार इंच लेते हैं टक्स, तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच लेंगे और यहाँ से तीन इंच लेंगे।
ये तीन इंच हम लिए, चार इंच लिया जाता है। तो जैसा आपका गला रहता है उसी हिसाब से आपको लेना रहता है कम ज़्यादा। अब इसका हम कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम गले की तरफ से एक कट लगा देंगे, ये देखिए। तो दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लाइक कीजिए और घर बैठ के सीखिए आप। हम आपको बहुत आसान तरीके से बता रहे हैं। कुछ डाउट होता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें, तो हम आपको हर एक साइज़ का बताएंगे, हर एक साइज़ का हम वीडियो बना रहे हैं। तो ये देखिए हमारा बैक साइड का हो गया है, इसका हम यहाँ से गले की भी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड का रेडी हो गया है। अब हम फ्रंट साइड का बताएंगे आपको। देखिए हमने बैक साइड की हमारी कटिंग हो गई है। अब इसको हम थोड़ा बढ़ा लेंगे। अब हम फ्रंट साइड बता रहे हैं आपको। तो यहाँ पे हम एक इंच छोड़ेंगे, इस तरफ से हम कपड़े को बढ़ा लेंगे। यहाँ से हम एक इंच का मार्जिन छोड़ देंगे। अब यहाँ से हम शोल्डर लेंगे, यहाँ से पाँच इंच हम शोल्डर रखेंगे, ये देखिए। और यहाँ से आर्मोल भी पाँच इंच रखेंगे। तो पाँच इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है। ये लाइन को हम सीधा कर देंगे। चेस्ट देखेंगे, चेस्ट हमारा बत्तीस का है, बत्तीस का वन फोर्थ हमारा आठ इंच आएगा। तो हम आठ इंच में यहाँ पे निशान लगा देंगे। इस तरफ से दो इंच हम मार्जिन रखेंगे। अब इसको हम यहाँ से लाइन खींच देंगे। ये देखिए फ्रंट साइड में हम एक इंच का मार्जिन देंगे। यहाँ से गोलाई से दो इंच हम गला रखेंगे। यहाँ से साढ़े छः इंच लेंगे। छः इंच पे हमारा तैयार होके आएगा। आपका गला जितना रहेगा आपको उसी हिसाब से लेना है। यहाँ से भी हम देख लिए दो इंच। ये लाइन को हम सीधा करेंगे। छः इंच तैयार होगा, आधा इंच हमारा सिलाई में जाएगा। अब देखिए लंबाई, लंबाई हमारा जो है साढ़े बारह तैयार है ब्लाउज का। हम यहाँ से लेंगे साढ़े चौदह इंच, दो इंच हम मार्जिन रख रहे हैं। तो यहाँ पे साढ़े चौदह इंच पे हम निशान लगा देंगे। अब ये लाइन को हम सीधा कर देंगे। कमर हमारा अट्ठाईस का है, अट्ठाईस का वन फोर्थ सात इंच आएगा। तो हम सात इंच पे यहाँ पे निशान लगा देंगे, दो इंच हम मार्जिन रखेंगे इस तरफ से। तो देखिए चेस्ट का और कमर का ये हमारा फिटिंग नाप है, यहाँ पे हम एक निशान लगा देंगे और ये मार्जिन इस तरफ से। अब देखिए हम यहाँ से योक पट्टी निकालेंगे। तो यहाँ से हम तीन इंच लेंगे, और यहाँ से ढाई इंच लेंगे। तो जैसा साइज रहता है उसी हिसाब से लिया जाता है। अब यहाँ पे हम शेप दे देंगे इस तरफ से। अब देखिए इसका हम मिडल कर लेंगे, इसको हाफ करेंगे। यहाँ से हमको डॉट पॉइंट लेना है। देखिए हमारा डॉट पॉइंट यहाँ आया नौ इंच, तो यहाँ से एक इंच हम नीचे की तरफ जाएंगे। डॉट पॉइंट से आपको एक नीचे जाना है। ये लाइन को हम सीधा कर देंगे, तो यहाँ से दो इंच हमारा ये डॉट लगेगा यहाँ से। अब देखिए यहाँ से एक इंच हम लेंगे और एक इंच यहाँ से, इसको हम इस तरफ से टक्स लगाएंगे। ये एक पट्टी ब्लाउज है तो एक पट्टी में हमारा टक्स कम लगता है। अब देखिए यहाँ से डेढ़ इंच, ये पॉइंट से आपको लेना है टक्स, यहाँ से डेढ़ इंच और यहाँ से दो इंच, तो दो इंच का हमारा ऐसा जाएगा आर्मोल में। और देखिए यहाँ से हमको ढाई इंच लेना है, ये क्रॉस में रहेगा इस तरफ से और ये इस तरफ से आएगा। तो सबसे ज़्यादा टक्स हमारा सिर्फ यही लगेगा, ये मेन पॉइंट है, यही टक्स लगता है। अब देखिए ये टक्स यहाँ पे हमने एक एक इंच बढ़ा के लिए, इसके लिए हम यहाँ से एक इंच बढ़ा देंगे, इसके लिए हम यहाँ पे छोड़ दिए थे पहले से, तो एक इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है। ये देखिए अब इसको हम गले में मिला देंगे इस तरफ से, और यहाँ पे भी आपको एक इंच बढ़ा लेना है, यहाँ पे आ रहा है, और इसको हम यहाँ से मिला देंगे इसमें। ये देखिए, तो ये देखिए हमने यहाँ पे टक्स को निशान लगा दिए हैं। अब इसका हम कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हमारा फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। तो ये देखिए हमारा योक की कटिंग हो गई, यहाँ से हम गले की कटिंग कर दिए हैं, यहाँ से आर्म होल। तो ये देखिए ये जो पॉइंट है यहाँ पे हमने एक एक इंच का टक्स लगाए थे, तो यहाँ पे एक एक इंच का हमने मार्जिन दिए थे। जब ये टक्स हमारा इस तरफ से लगेगा तो ये हमारा योक पट्टी एडजस्ट होके आएगा। तो अब चलिए हम बाहें की कटिंग कर लेते हैं। दोस्तों देखिए बाहें में हमारा थोड़ा कपड़ा कम है, अगर आपके पास भी ऐसा कपड़ा कम आ जाएगा तो आप कैसे कटिंग करेंगे। तो देखिए इसमें हमारा तीन इंच कपड़ा कम है यहाँ से, तो तीन इंच कम करने के लिए हम क्या करेंगे, इसका सेंटर लेंगे, तीन इंच रहने देंगे, इसके ऊपर से हम बाहें का कटिंग करेंगे। ये देखिए तो जो कपड़ा वहाँ पे है तो एक में ही जॉइंट आएगा आपका यहाँ से, तो इस तरफ से आपको ले लेना है कपड़ा। अब यहाँ पे हम लगाएंगे मोड़ी का निशान, तो मोड़ी हमारा यहाँ से पाँच इंच है, ये देखिए, तो पाँच इंच पे हम निशान लगा देंगे यहाँ पे। तो छः इंच हम, पाँच इंच हमको तैयार चाहिए, तो हमने छः इंच लिए हैं मार्जिन, ये देखिए एक इंच बढ़ा के लिए हैं यहाँ से। तो ये देखिए यहाँ से हमको ढाई इंच लेना है इस तरफ से, यहाँ से आपको ढाई इंच लेना है और यहाँ से भी डेढ़ इंच लेना है और यहाँ से डेढ़ इंच।
यहाँ से डेढ़ इंच लेना है। तो यहाँ पे दो इंच हम मार्जिन रखेंगे इस तरफ से। अब यहाँ से हम इसको शेप देते हुए इसमें मिला देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने पाँच इंच लिए थे, तो यहाँ पे हमको एक इंच बढ़ा के लेना है छः इंच। तो यहाँ पे एक हम कट लगाएंगे और ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा था, इसको हम निकाल देंगे, इस तरह से निकाल देंगे कट वाला कपड़ा। अब ये देखिए यहाँ से हम इसको शेप देते हुए इस तरफ से निकाल देंगे। और ये जो हमने यहाँ पे कट लगाए थे, यहाँ पे हम निशान लगाए थे मोहड़ी से, जो एक इंच यहाँ स्टाइल, तो छः इंच यहाँ पे लिए थे। अब ये क्यों लगाते हैं, इसको यहाँ से रखेंगे तो हमारा शेप अच्छा आता है। इस तरफ से ये देखिए अभी हमारा शेप निकल आया। अब इसको हम यहाँ से छाड़ देंगे। अब इसको हम फिर से बरोबर कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे हम एक कट लगा लेंगे। ये हमारा सेंटर है, बीच का है। अब देखिए अब यहाँ पे देखिए हमारा एक बाही परफेक्ट निकलेगा। ये देखिए ये बाही हमारा पूरा निकल गया। अब यहाँ पे आपका जो कम था यहाँ पे सिर्फ जॉइंट लगाना पड़ा आपको। तो इसमें हम तीन इंच का बाही निकाल लेंगे, वो पट्टी निकाल के यहाँ पे हम जॉइंट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से आपको यहाँ से जॉइंट कर लेना, सिलाई करके इसके ऊपर दाब सिलाई मार देना है और बाकी कपड़ा जो बचेगा आपको निकाल देना है। तो इस तरफ से आपको सिलाई करके इसके ऊपर दाब सिलाई मार के इसे आपको क्विक पर निकाल देना है। तो देखिए हमारी बाहें की कटिंग हो गई है। तो हमने आपको इस तरह से आइडिया दिया। अगर आपका कपड़ा कम पड़ रहा है तो आपको एक में ही जॉइंट लगेगा और बाकी में नहीं लगेगा। दोस्तों आज हमने सीखा योक पट्टी ब्लाउज, साइज हमारा बत्तीस इंच का है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। समझे, सीखिए, सफल बने। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।